Dear students, तीस शानदार क्वेश्चंस का एक और सेट आज हम लोग करेंगे। ऐसा पहली बार हो रहा है कि पूरा सेट किसी टॉपिक पर, एक टॉपिक पर बेस्ड है। ये टॉपिक है जैन धर्म और बौद्ध धर्म। आपको पहले ही बताया जा चुका था, इसलिए इस बार हम कहेंगे कि कट ऑफ 20 से नीचे नहीं जाना चाहिए, आपको 20 प्लस करना चाहिए, चूंकि टॉपिक पहले ही घोषित था। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेट को और देखते हैं कि इस सेट में कैसे प्रश्न हैं और हमने इस टॉपिक को कैसे कितना समझा और पढ़ा है। पहला क्वेश्चन है कि छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में, सिक्स सेंचुरी बीसी में गंगा के प्लेन्स में, मैदानों में कितने धार्मिक संप्रदायों का उदय हुआ? ये टाइम बड़ा फ्लोरिशिंग टाइम था नए नए धर्मों, नए नए सेक्ट्स के डेवलपमेंट का। तो इस वक्त कई सारे संप्रदाय, सेक्ट्स आए निकलकर, तो इनकी संख्या दरअसल इस वक्त कितनी थी? इस बार हम आपको फिफ्थ ऑप्शन के कितने क्वेश्चंस हैं हम नहीं बताने जा रहे हैं। तो हर क्वेश्चन को आप सॉल्व करते हुए इस बात पर ध्यान रखें कि इसमें फिफ्थ क्वेश्चन भी आ सकता है, फिफ्थ आंसर भी आ सकता है। तो इस बार आपको पांचवें ऑप्शन के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन अब नहीं दिया जाएगा। आपको हर क्वेश्चन को ध्यान से बनाना है, ये सोचते हुए कि इसके आंसर पांचवें ऑप्शंस भी हो सकते हैं। चलिए इसके answer A B C D या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। बासठ ऐसे सेक्ट्स निकल कर आए जिनमें बौद्ध धर्म और जैन धर्म, आजीवक धर्म, ये सब पॉपुलर हुए। आज का दूसरा क्वेश्चन, किस बौद्ध संगीति में बौद्ध धर्म हीनयान और महायान संप्रदायों में बंट गया? यानी बौद्ध धर्म का हीनयान और महायान में स्प्लिट हुआ। ये कौन सी संगीति थी, सम्मेलन था, बैठक था? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, चौथी बौद्ध संगीति। आज का तीसरा क्वेश्चन, यह क्वेश्चन संबंधित है अगेन बौद्ध धर्म से। किस बौद्ध ग्रंथ में गाय को अन्नदा, वन्नदा और सुखदा कहा गया है? यानी भोजन देने वाली, रूप देने वाली और सुख देने वाली। ये कौन सा बुद्धिस्ट टेक्स्ट है? तो इसका आंसर हो जाएगा सुत्त निपात। यह बौद्ध ग्रंथ है। आज का चौथा क्वेश्चन, सुत्त पिटक और विनय पिटक का संकलन किस बौद्ध संगीति में हुआ?
यानी सुत्त पिटक और विनय पिटक निर्मित हुए किस बौद्ध संगीति में? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, पहली बौद्ध संगीति। हर बौद्ध संगीति में कुछ न कुछ बड़ी ऐतिहासिक घटनाएं हुई हैं जिसे हमें ध्यान में रखना चाहिए और उसे आज ही नोट डाउन कर लेना चाहिए। आज का पांचवा क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश, फर्स्ट सरमन किसे दिया था? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा ई। पांचवा ऑप्शन इसका आंसर होगा, चूंकि महात्मा बुद्ध ने पहला उपदेश उन पांच ब्राह्मणों को दिया सारनाथ में, जो उन्हें तप के दौरान, ज्ञान प्राप्ति के दौरान बीच में ही छोड़कर चले गए थे। आज का छठा क्वेश्चन, जैन धर्म से संबंधित निम्नलिखित तथ्यों में से कौन सही है? आपको जो ऑप्शंस दिए गए हैं इसमें जानना है कि कौन सा इसमें सही है, राइट है, करेक्ट है। ए बी सी डी या फिर इसमें आप पॉज कर लें, टाइम ले लें, चूंकि ये क्वेश्चन थोड़ा कंसेप्चुअल है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, कलिंग राजा खारवेल का जैन धर्म को समर्थन मिला। बाकी तीनों स्टेटमेंट गलत हैं। स्थूलभद्र के नेतृत्व में नहीं बल्कि भद्रबाहु के नेतृत्व में दक्षिण में गए। दूसरी जैन संगीति में नहीं बल्कि पहली जैन संगीति में श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजन हुआ, जबकि तीर्थंकर का अर्थ सर्वशक्तिमान नहीं बल्कि पथ प्रदर्शक यानी रास्ता दिखाने वाला होता है। आज का सातवां क्वेश्चन, वह बौद्ध स्तूप जिसका संबंध महात्मा बुद्ध के जीवन के किसी भी घटना से नहीं है। इंपॉर्टेंट है, समझ लें। किसी भी घटना, महात्मा बुद्ध की जो जीवन के अलग-अलग घटनाएं हैं उस पर स्तूपों का निर्माण हुआ, तो यहां पर कौन सा स्तूप है जो महात्मा बुद्ध की किसी भी घटना से जुड़ा हुआ नहीं है? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, सांची का स्तूप। मध्य प्रदेश में सांची का स्तूप जिसका निर्माण अशोक ने शुरू करवाया था, शुंग काल में इसका एक्सपेंशन हुआ। ये महात्मा बुद्ध की किसी भी घटना से जुड़ा हुआ नहीं है, चाहे वो उपदेश हो, जन्म हो, चाहे महापरिनिर्वाण हो या फिर कोई और घटना। आज का आठवां क्वेश्चन, तीर्थंकर महावीर की मृत्यु के बाद बौद्ध संघ का मुखिया यानी हेड कौन बना? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा सुधर्मन। आज का नवा क्वेश्चन, निम्नलिखित का सुमेल करना है, मैच करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हर exam में इस तरह का मैचिंग आपको दिख जाता है। ये चार आपको बिल्कुल आज ही नोट कर लेना चाहिए। आपको यहां पर बताना है कि इनमें से कौन सही मैच्ड है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। दरअसल गृह त्याग का संबंध है घोड़ा से और जन्म कमल और सांड, ये दो आपको कई बार exam में दिखा दिए जाते हैं। बाकी चार गर्भ में हाथी और ज्ञान प्राप्ति बोधि वृक्ष, तो ये सही मैच्ड है। आज का दसवां क्वेश्चन, बंगाल के किस शैव शासक ने प्रसिद्ध बौद्ध वृक्ष को कटवा दिया था?
ये बौद्ध धर्म के विरुद्ध थे जो उसका प्रसार हो रहा था, तो यहाँ पे बताना कि ये कौन शासक थे। तो इसका आंसर हो जाएगा शशांक। बंगाल के इस सातवीं शताब्दी के शासक ने ये काम किया था, जिनकी राजधानी कर्ण सुवर्ण थी मुर्शिदाबाद के पास। आज का ग्यारहवां क्वेश्चन, प्रथम बौद्ध संगीति से संबंधित सत्य कथन की पहचान कीजिए। इसमें जो करेक्टली जो स्टेटमेंट है करेक्ट, उसे आपको चुनना है। कौन सा स्टेटमेंट सही है? ए बी एक दो तीन, और फिर इससे आंसर आपको निकालना है। सोच लें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी केवल दो। आनंद और उपाली ने क्रमशः सूत्र और विनय पिटक का संकलन किया था, यह सही है। याद रखें कि ये प्रथम बौद्ध संगीति चौथी नहीं पांचवीं शताब्दी में हुई थी, चार सौ तिरासी बीसी में। आज का बारहवां क्वेश्चन, स्यादवाद, अनेकांतवाद और सप्तभंगी सिद्धांत, इन सब में क्या समानताएं हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है। ए बी सी डी या फिर ई, पढ़ लें, समझ लें, पॉज कर लें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ज्ञान संबंधी जैन सिद्धांत। अब जान लें कि जैन धर्म में यह मान्यता है कि सत्य को सात रूपों में देखा जा सकता है। जैसे कोई भी घटना में एक व्यक्ति कहेगा है, दूसरा कह सकता है नहीं है, तीसरा कह सकता है है लेकिन कह नहीं सकते, चौथा कह सकता है कि कह नहीं सकते लेकिन है। तो ये अलग-अलग रूपों में, सात रूपों में अलग अलग आदमी सत्य को अभिहित करता है। तो यहाँ पर आपका बी आंसर हो जाएगा। तेरहवां, ये निम्नलिखित जैन तीर्थंकरों और उनके प्रतीकों को, सिंबल्स को कौन, उसमें कौन सुमेलित नहीं है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेगुलर दिखाई देता है, आपको इसे आज ही नोट कर लेना चाहिए। हर जैन तीर्थंकर का एक प्रतीक चिन्ह है, तो यहां पर कौन मिसमैच है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, Arishtanemi. Arishtanemi का शंख है, हाथी नहीं है प्रतीक। बाकी, बाकी तीन मैच्ड हैं, तो आप आज ही नोट कर लें, किताब में दिया हुआ है। इसमें पहले, दूसरे तीर्थंकर, बाईसवें, तेईसवें और पच्चीसवें, चौ-, बाईसवें, तेईसवें और चौबीसवें, ये पांच तीर्थंकरों का आपको ये नोट करके रखना चाहिए। चौदहवां क्वेश्चन, पहली जैन संगीति का आयोजन कहाँ किया गया? पहला जैन संगम, ए बी सी डी या फिर ई। तो इसका आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्रा। पाटलिपुत्रा में इस, इसका आयोजन किया गया था। आज का पंद्रहवां क्वेश्चन, मगध में बारह वर्षों के अकाल पड़ने और भद्रबाहु के नेतृत्व में जैन भिक्षुओं के श्रवण बेलगोला चले जाने की जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? अगर आपने ये पढ़ा है तो आप जानते हैं कि मगध में बारह वर्षों का लंबा अकाल पड़ा, काफी लोग चले गए कर्नाटक में श्रवण बेलगोला। ये कहां से पता चलता है?
तो इसका आंसर हो जाएगा परिशिष्ट पर्वन। हेमचंद्र सूरी का ये परिशिष्ट पर्वन बताता है कि मगध में इतना लंबा काल पड़ा था। सोलहवां क्वेश्चन, तीर्थंकर महावीर ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? ए बी सी डी या फिर ई? सोच लें। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, राजगीर। राजगीर में विपुलचल पहाड़ी पर उन्होंने अपना पहला उपदेश दिया था। सत्रहवां क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश, सबसे ज्यादा मैक्सिमम प्रीचिंग कहाँ की, कहाँ उपदेश दिया सर्वाधिक? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा श्रावस्ती। कोसल की राजधानी श्रावस्ती थी, जो दरअसल इसकी दो राजधानियां थी, फैजाबाद और अयोध्या के बीच उत्तरी कोसल और दक्षिणी कोसल दो भाग में विभाजित था। दक्षिणी कोसल की राजधानी श्रावस्ती थी। आप जानते होंगे कि कोसल की राजकुमारी थी महात्मा बुद्ध की माँ। तो इसका आंसर हो जाएगा श्रावस्ती। आठवां अठारहवां क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन है निम्नलिखित में से? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, बुद्ध, संघ और धम्म। उन्नीसवां क्वेश्चन, बौद्ध धर्म, बौद्ध ग्रंथों में उरुवेला का संबंध किस स्थान से है? उरुवेला। तो इसका आंसर हो जाएगा बोध गया। उरुवेला में ही महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। आज का बीसवां क्वेश्चन, अलार कलाम और उद्रक किसके गुरु थे? ए बी सी डी या फिर ई? तो इसका आंसर हो जाएगा महात्मा बुद्ध। आज का इक्कीसवां क्वेश्चन, वह बौद्ध संप्रदाय जिसने तंत्र मंत्र पर बल दिया और बुद्ध को देवी तारा से जोड़ा, महायान, वज्रयान, हीनयान या चक्रयान? तो इसका आंसर हो जाएगा वज्रयान। दरअसल ये एक नया संप्रदाय सामने आया जो जिसने महात्मा बुद्ध को फीमेल बुद्धा के रूप में अब चिन्हित किया और तारा के रूप में उनका चित्रण मिलता है। ये दरअसल चमत्कार करने वाले बुद्ध का रूप है जो लोगों के दुख हर लेती है। आज जिसे कहते हैं मदर ऑफ लिबरेशन, तारा यानी मदर ऑफ लिबरेशन, जो बुद्ध का महिला फीमेल रूप है। बाईसवां क्वेश्चन, किस बौद्ध संगीति का उनके स्थान के साथ सुमेल नहीं है, यानी मिसमैच्ड है? चार बौद्ध संगीतियां हुई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा दूसरी बौद्ध संगीति, जो दरअसल वैशाली में हुई, कुंडग्राम में नहीं। तो आज का तेईसवां क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध की पहली मूर्ति किस कला में निर्मित हुई? पहली मूर्ति उनकी जो बनी, बाद के कालों में महात्मा बुद्ध की मूर्ति की पूजा होने लगी, तो ये पहली मूर्ति किस कला में बनी? तो इसका आंसर हो जाएगा मथुरा कला, बी मथुरा कला। गांधार और मथुरा कला बड़े महत्वपूर्ण आर्ट थे, इनके इनसे संबंधित क्वेश्चन देखते हैं। चौबीसवां क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कितने वर्ष की उम्र में हुई?
तो इसका आंसर हो जाएगा सी, 35 वर्ष की उम्र में। उन्होंने 29 वर्ष की उम्र में छोड़ दिया था घर और 6 वर्ष की तपस्या के बाद उन्हें 35 वर्ष की उम्र में उरुवेला में पीपल के पेड़ के नीचे ज्ञान की प्राप्ति हुई। 25वां क्वेश्चन, वे जैन तीर्थंकर जिनका उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। दो तीर्थं-, तीर्थंकरों का उल्लेख ऋग्वेद में है, तो ये कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पार्श्वनाथ और Arishtanemi. आज का 26वां क्वेश्चन, श्रवण बेलगोला में विशाल गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था? आप जानते हैं महामस्ताभिषेक होता है कुछ सालों पर, 4 सालों पर, बल्कि 12 सालों पर। तो आपको बताना है कि यह गोमतेश्वर की मूर्ति, विशाल मूर्ति जो दरअसल बाहुबली का रूप है, तो ये कौन है, किसने निर्माण कराया था? तो इसका आंसर हो जाएगा चामुंड राय। मैसूर के गंग वंश के शासक चामुंड राय ने इसका निर्माण करवाया था। 27वां क्वेश्चन, बौद्ध ग्रंथों के अनुसार बोधिसत्वा का वह रूप जिसका जन्म होना भी शेष है, यानी जिसका जन्म अभी नहीं हुआ है लेकिन उल्लेख हो चुका है, बोधिसत्व। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, मैत्रेय। बोधिसत्व यानी बुद्ध का वैसा अवतार जो दरअसल लोगों के दुख और परेशानियों को हरने के लिए निर्वाण की प्राप्ति नहीं करते, यानी मोक्ष प्राप्त नहीं करते, बल्कि लोगों के दुखों को हरने में लगे रहते हैं। इनमें अवलोकितेश्वर, मंजुश्री, मंजुनाथ ये सब हैं, जबकि मैत्रेय भी इन्हीं में आते हैं, लेकिन मैत्रेय का अभी जन्म नहीं हुआ, उन्हें आना बाकी है। 28वां क्वेश्चन, महावीर स्वामी से ठीक पूर्व तीर्थंकर कौन हुए? सोच ले। तो इसका आंसर हो जाएगा पार्श्वनाथ। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ। आज का 29वां क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ? इसका क्वेश्चन अधिकतर लोग जानते होंगे। एक कुशीनारा, उत्तर प्रदेश में देवरिया जिले के आसपास कुशीनारा में। आज का 30वां और आखिरी क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध ने अपना अंतिम उपदेश किसे दिया? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, भद्द को। तो बस आज इस एपिसोड को यहीं पे रोकेंगे, समाप्त करेंगे। आप काउंट कर लें, उम्मीद है कि आपने मैक्सिमम questions को सही से हल किया होगा। अब जल्द ही एक नया एपिसोड आपके सामने आएगा, साथ ही जो 10 topics दिए गए हैं उसके बारे में भी आपको थोड़ा सा हिंट दिया जाएगा। चलिए आज यहीं पर रोकते हैं इस एपिसोड को, आपसे इजाज़त लेंगे। Take care.